नमस्कार दोस्तों, मैं अलफाएस, स्वाद करता हूँ आपका हमारे येट्व चैनल माई एडिल वर्ड में और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे स्प्रिंटर सेल कर्विक्शन के स्टोरी के बारे में, so let's get started दोस्तों, इस गेम की कहानी, स्प्रिंटर सेल डवल एजेंट के तीन साल बात की है, जहां हम गेम की शुरुआत में, फॉर्मर नेवी सेल विक्टर कोश को दिखते हैं, जो इस गेम का नेरेटर है, और जिसे ब्लैक एरो के लोग इंटरोगेट कर रहे थें, ब्लैक एरो कौन है कि सैम दुनिया के लिए मर चुका है, क्योंकि उसकी बेटी किसी कार एक्सिडेंट में मारी गई थी, इस हादसे के बाद सैम ने थर्ड एसलोन को छोड़ दिया था, और दुनिया से खुद को अलग कर लिया, फिर जब सैम को पता चलता है कि उसकी बेटी का मर्डर किया था, तब से वो उस किलर को ढूड़ने में लगा हुआ है, और रुमर्स का पीछा कर वो वैलेटा सीटी में पहुंचता है, जो मालता में थी, इसके बाद हम वैलेटा सीटी को देखते हैं, जहां एक वेटर सैम को एक फून और ग्लूतूफ देता है, वो फून ग्रीम ने से एक किलर को पकड़, उनसे पूछता है कि किसने उन्हें वहां भेजा, और उस किलर से उसे एंद्री कोबिन का पता चलता है, जिसने एक बार थर्ड एसलोन के लिए काम किया था, और सारा के देत के बारे में कुछ जानता था, सैम उसके में पहुंचता है, और कुछ फिर इसके बाद हम ग्रिम और ब्लाक आरो की कुछ मेंबर्स को देखते हैं, जो सैम को प्राइस एर फिल्ड में लेके आई थी, जो वर्जीनिया में थी, वहाँ वो लोग सैम से कुछ पता करना चाहते थें, और ये काम ग्रिम अपने हाद में रेती है, और टॉम रेट अपने आदमियों के साथ वहाँ से चला जाता है, टॉम रेट थर्ड इसलॉन का डारेक्टर है, जिससे लेमबर्ट के देख के बाद डारेक्टर बना दिया गया, सबके जाते ही ग्रेम सैम को अजाद कर देती है, और वो बताती है कि वो ब्लैक एरो के लिए नहीं, बल्कि प्रेसिडेंट के लिए काम कर रही है, उसका काम टॉम रेट पे नज़र रखना था, जो ब्लैक एरो के साथ काम कर रहा था, जो एक प्राइवेट मिलिटेर कमपनी है प्लैक एरो एक रशियन येंपी टेकनोलोजी को यूज करने जा रही थी और इस काम में रेट उनकी मदद कर रहा था ग्रीम पूरी तरह से इन्विस्टिकेट नहीं कर पा रही थी वरना उन्हें उस पर शक हो जाता इसलिए वो सैम को ये काम करने को बोलती है सैम य दिश्रीम के साथ काम करने को तयार हो जाता है जिसके बाद गरे मुसे अपने कार की चाबी और ब्लूतुफ देती है और सैम होँसे चला जाता है और जाने से पहले वो उनका सेटलेट डिस्च उड़ा देता है ताकि वो उसे ट्रैक ना कर सके इसके बाद सैम विक्टर कोर जो Black Arrow का CEO है उसका काम White Box Research and Development House को Corporate Security प्रवाइट कराना है जो EMP Technology पर काम कर रही है और Security वाला काम अचानक से 6 महिने पहले White Box ने Black Arrow को दे दिया जिससे Sam और Victor को शक होता है कि Black Arrow को जो EMP Technology चाहिए वो सायद White Box उन्हें दे रही है और इसके बारे में पता करने के लिए वो White Box के अंदर जाता है वहाँ पहुचने पर वो दिखता है कि Black Arrow के Security साइंटिस से जबदस्ति काम करवा रहे है और जो उनकी बात नहीं मान रहा उसे वो मार दे रहे है और ये सब के बारे में Lucius को कुछ भी मालूम नहीं है फिर Sam एक सैंटिस को बचाता है और वो बताता है कि वो लोग एक तरह के EMP generator पे काम कर रहे है और Robertson उनका सारा experimental data चुरा रहा है ये जानने के बाद Sam Robertson के system की तरफ बढ़ता है और बीच में Grim Sam को उसकी बेटी से बात करवाती है फिर Sam सारा data Grim के analyst को access करवाता है ताकि वो कुछ पता कर सके Sam वहाँ से जाने से पहले Robertson को EMP के जटके देता है और वो मर जाता है Sam Grim को लूशेस के बारें बताता है और Grim उसके बारें पता लगाना शुलू करती है फिर इसके बाद Grim को पता चलता है कि टॉम रीड लिंकन मेमोरियल में लूशेस से मिलने जाने वाला है ये बात रीड ने Grim से चुपा के रखी थी जिससे Grim को शक होता है कि रीड करना क्या चाहता है जिसके बाद ये बात Grim ने President को बताई फिर इसके बारें पता करने के लिए President Sam को किसी तरह एक फेक आइडी का इंतिजाम कर लिंकन मेमोरियल में भेजती है Sam Audio Surveillance को Grim से कनेट करता है जिससे उसे पता चलता है कि Black Arrow Sam को मारने का काम अभी तक नहीं कर पाई थी इसलिए रीड लुशेस को इस बारें में सीरियस होने को कहता है उसका प्लैन जिसपे वो काम कर रहे थे उसे Megiddo ने बनाया और उसके लिए फंड भी किया वो लोग एक दुसरे को उनके काम पे फोकस करने को कहते हैं क्योंकि उनके पास वक्त काम था जिसके बाद रीड वहाँ से चला जाता है फिर सैम लोशियस के पास जाता है और उसे सब कुछ पता लगाता है जिससे सैम को पता चलता है कि तीन EMP जनरेटर पूरे सहर में फैले हुए हैं जिससे ट्रिगर करने के बाद रीड अपना काम पूरा कर लेगा फिर सैम मेगीटो और उनके प्लैन के बारें पुछता है और लोशियस बताता है कि मेगीटो एक ऐसी औरकनेजेशन है जो बहुत पावफुल है और जिसकी पकड़ वाशिंटन से मॉस्को तक है प्लैन के बारे में और बताने से पहले कोई लोशियस को मार देता है और जब सैम उसका पीछा करता है तो उस किलर को भी कोई मार देता है फिर और पता करने के लिए सैम थर्ड एसलोन के हेटकोर्टर में जाता है और वहाँ पहुचने पर उसे चारली फ्राइमेन मिलता है जो उसे सुनार गोगस देता है ताकि वो अंधेरे में और दिवार क्यारपार भी देख सके फ्राइमेन गिलिम के साथ काम करता था और सैम को जानता था सैम आगे रीट की आफिस की तरफ पहुचता है जहां उसे कॉबिन मिलता है जिससे सैम को पता चलता है कि मेगिडो का प्लैन पूरे वासिंटन डिसी में तीन EMP जिनेटर यूज़ कर एक ऐसा पावफुल पलस र प्रेसिडेंट बन जाए और ऐसा करने के बाद रीट के हाथ में बहुत पावर आ जाएगी इस काम को पूरा करने के लिए रीट ने EMP जिनेटर इंपोर्ट करवाय थे फिर सैम अपनी बेटी के बारे में पुचता है और कॉबिन बताता है कि ग्रिम के कहने पर कॉबिन ने जिसमें वो कह रहा होता है कि थर्ड एसलोन में एक ऐसा आदमी था जिसका प्लैन सारा को यूज कर सैम को कंट्रोल में लेना था ताकि वो उसे अपना काम करवा सके फिर लैंबर्ट ने ये प्लैन बनाया कि वो सारा की देट शो कर देगा ताकि वो उस आदमी को ढून सके लेंबर्ट ये नहीं करना चाहता था लेकिन सारा की सिक्रोटी के लिए उसने एक अदम उठाया ताकि सैम बिना डरे अपना काम कर सके लेंबर्ट का ये प्लैन फेल हो गया था और वो उस आदमी का पता नहीं लगा पाया और ऐसा करने के लिए लेंबर्ट को बहुत दुख हुआ था ये जानने के बाद सैम खुद पे काबू नहीं रख पाता है लेकिन ग्रीम उसे सम्हलने को बोलती है जिसके बाद वो सैम को बताती है कि वाइट बॉक्स से मिले डाटा को एनलाइस करके उन्हें पता चला है कि पूरे शहर में तीन एमपी जेरेटर से और एक जेरेटर बहुत करीब है और उसका ब्लास्ट रेडियस सारा को एफेट कर सकता है उसके पास तीनों तबहा करने का वक्त नहीं था इसलिए वो जल्दी से मिशिगन की तरफ बढ़ता है और ग्रीम वाइट हाउस की तरफ प्रेस्टेंट को बचाने के लिए बढ़ती है फिर वहां प से कॉन्टेट करता है और विक्टर यह जानने के बाद हलको लेके आता है यों को ऐस एक覺 वर घरास्टे में देखते हैं कि बच्चे घर एक्टीवेट हो जाते हैं जिससे पूरे सहर में सरनाटा हो जाता है और उनके हलिकॉप्टर पे मिसाल से अटाइक होता है जो असल में वाइट हाउस की एर डिफेंस मिसाल थी उनका helicopter crash हो जाता है लेकिन वो लोग बज जाते हैं इसके बाद Victor Sam को बोलता है कि वो जाकर गिरिम की मदद करे और वो सारा का ध्यान रखेगा White House पहुँचने पर हमें पता चलता है कि वहां United States Secret Service Cops प्रेसिडेंट तक पहुँचने की पूरी कुछिस कर रहे हैं जिसे Black Arrow के मशनेरीज और 3rd Salon के कुछ आदमियों ने पकड़ के रखा है अंदर जाने पर Sam का सामना रीट के आदमियों से होता है और वहां कोई Black Arrow के मशनेरीज नहीं बर्कि सारे मंबर 3rd Salon के होता है जो सिर्फ रीट की बात मागते थे फिर रीट के आदमियों से रटते हुए Sam Vice President Samson के पास पहुचता है और उसके इस हरकत के लिए उसे गोली मार देता है फिर इसके बाद Sam Grimm के पास पहुचता है और Sam को रीट के पास ले जाने के लिए Grimm Sam को गोली मार देती है ताकि रीट डर की वज़ा से President को कुछ ना कर द और वोल आफिस में रीट Sam को ऐसी हालत में देख ये मान लेता है कि Grimm उसके साथ है जिसके बाद वो Sam को अपना पूरा प्लैन बताता है टॉम रीट, Sam और President को मार कर सबको ये बताता कि President को Sam ने मारा था और वो लोग President को बचा नहीं पाएं रीट ऐसा इसलिए कर रहा था क्योंकि Lambert के देख के बाद President 3rd Epsilon को बंग करने वाली थी और अगर रीट ने President को मार के Sam पर रिज़ाम लगा दिया तो लोग ये मान लेंगे कि देश को 3rd Epsilon की जरूरत है और बाकी काम सैमसंग कर देता मेगिडो ने भी रीट का साथ दिया क्योंकि पावर में आने के बाद जो काम President करने जा रही थी वो मेगिडो को पसंद नहीं आया और इसलिए वो भी President को मारना चाहते थे ये जानने के बाद सैम रीट पर हमला कर उसके आदमियों को मार देता है और President को ग्रिम बचा लेती है फिर सैम की इंटेरोगेट करने पर रीट बताता है कि लैंबर्ट जिस आदमी को ढूंड रहा था वो आदमी खुद रीट था लैंबर्ट को स्पाई वाली बात इसलिए पता चली क्योंकि ऐसा रीट चाहता था ताकि वो सैम के करीब आ सके जिसके बाद वो थर्ड एसलोग तक आसानी से पहुँच जाए ताकि वाइट हास तक पहुँचना उसके लिए असान हो जाए इसके बाद प्लेयर के पास अप्शन होता है कि वो खुद रीट को मारता या फिर ग्रेम को मौका देता उसे मारने के लिए रीट के एंकाउंटर के बाद स्टोरी एंड हो जाती है इसके बाद हम प्रेजेंट में आते हैं जहां से गेम की स्टोरी सुरू हुई थी विक्टर बता रहा होता है कि सैम ने उसे वादा किया था कि वो उसे ऐसे प्रोटेक्ट करेगा जैसे कोई अपनी भाई को करता हो फिर वहाँ अलाम बसता है और हमें पता चलता है कि सैम विक्टर को बचाने आ गया है तो दोस्तों ये तिकान इस प्रिंटर से र कन्विक्शन की अब बात कुरू इस गेम की तो इसकी स्टोरी इतनी थ्रिलिंग और मिस्टिरियस है उससे कई ज़्यादा कमाल मुझे इस गेम का प्रेजेंटेशन और गेंपले लगा और इसमें सबसे खास मुझे विक्टर का नेरेशन लगा जो इस गेम को एक मूवी का फिल देती है अगर आपको पसंद है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यह जरूर खेले और अगर आपने यह गेम खेला है तो कमेंट और पूल में जरूर बताईएगा कि आपका एक्सपिरियेंस कैसा तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इससे लाइक करें और इससे जरूर शेयर करें अगर आपको कोई भी सवाल यह सुझा वो इस वीडियो से रिलेटेड तो आप उसे नीचे कमेंट कर सकते हैं और ऐसी गीमिक्स जोड़े और भी इंट्रस्टिंग वीड झाल प्लीज खो आपको करें और आपको करें अबियो से तो आपको करेंगर करें।